नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। अब आया है ऊंट पहाड़ के नीचे। Maharashtra की राजनीति में बहुत बड़ा उथल पुथल शुरू हो चुका है। गृह मंत्री और मुख्यमंत्री uddhav thackeray पिछले दो ढाई घंटे से अंदर खाने में पता नहीं किस बात की चर्चा कर रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं, क्योंकि इस अघाड़ी सरकार के ऊपर बहुत बड़ी विपत्ति आ गई है। और ये विपत्ति इसलिए आई है क्योंकि कल तक जो मुंबई पुलिस को अपनी उंगलियों पे नचा रहे थे, अलग-अलग केसेस में किस तरीके से जांच हो इसका आदेश दे रहे थे, जो पुलिस वालों से खाकी वर्दी में वसूली करवा रहे थे, आज उनके घर के अंदर CBI बैठी हुई है। आज की सबसे बड़ी खबर यही है कि एक्स गृह मंत्री anil deshmukh के 12 ठिकानों में मुंबई और नागपुर मिलाकर के उनके घरों और कार्यालयों के अंदर CBI का छापा पड़ रहा है। और ये छापामारी इसलिए हो रही है क्योंकि CBI ने इस वसूली गैंग के मसले में कि किस तरीके से जो आरोप लगे थे कि 100 करोड़ का ये टारगेट दिया करते थे पुलिस वालों को, इस केस में anil deshmukh के खिलाफ FIR दर्ज कर दिया गया है। और इतना ही नहीं, खबर ये आ रही है CBI के सूत्रों से कि शाम तक anil deshmukh को गिरफ्तार भी कर लिया जाएगा। अब आगे की कार्रवाई किस तरीके से होगी वो तो अलग बात है, लेकिन खबर इस वक्त की यही है कि अभी फिलहाल deshmukh के पीए को CBI डिटेन कर चुकी है और अब अगला निशाना anil deshmukh के ऊपर है। अब इस CBI की जो पड़ताल हो रही है, ये जो छापेमारी हो रही है, इसकी डिटेल मैं आपको दूंगा। पता नहीं बहुत सारी चीजें आ रही है वहां से खबरें कि कोई काले रंग की पैकेट लेकर के CBI निकली है उनके घर के बाहर, उसमें क्या है नहीं है, इसकी सारी डिटेल मैं आपको आगे दूंगा। लेकिन पहले मैं आपको बताता हूं कि CBI ने आकर अचानक से यह काम क्यों किया। दरअसल ये ऐसा एक्शन है जो कह सकते हैं कि CBI का एक क्विक एक्शन है कि स्थानीय पुलिस वालों को भी मालूम नहीं था कि CBI की टीम anil deshmukh के घर पे छापामारी करने वाली है। प्रो-, प्रोटोकॉल तो यही कहता है, जो आम तरीके से कहीं भी CBI या ईडी या इनकम टैक्स वाले कहीं छापामारी करने जाते हैं तो लोकल पुलिस वाले को इसकी जानकारी देते हैं, लेकिन इस बार आज ऐसा हुआ नहीं था।
anil Deshmukh साहब नॉर्मल दिन की तरह वो सवेरे मॉर्निंग वॉक के लिए निकले। जब वापस आए तो मालूम चला कि CBI के अधिकारी दर्जनों भर उनके घर के अंदर छापामारी उन्होंने शुरू कर दिया और फिलहाल ये छापामारी चल रही है जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं। और बताया यह जा रहा है कि पूरा परिवार anil Deshmukh का CBI के अधिकारियों के सामने बैठा हुआ है और CBI अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ा रही है। अब दरअसल इस केस का बैकग्राउंड यही था कि जब param bir Singh ने एक चिट्ठी लिख दी और यह आरोप लगा दिया कि किस तरीके से पुलिस वालों को 100 करोड़ रुपए वसूलने का बार से तो रेस्टोरेंट से 1750 संख्या जिसकी बताई गई थी कि 100 करोड़ का टारगेट पूरा करना है, तो उससे बवाल मचा था। मामला सुप्रीम कोर्ट भी गया, हाई कोर्ट भी गया। सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि यह बहुत ही सीरियस मसला है और उसके बाद हाई कोर्ट में जब यह मसला गया तो हाई कोर्ट ने 15 दिन का वक्त दिया था। किस बात के लिए कि CBI एक प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन करे, प्रिलिमिनरी प्रोब करे और उसके बाद इस केस के ऊपर कार्रवाई करे। अगर उनको लगता है कि भाई FIR दर्ज करनी है तो FIR दर्ज होगी, गिरफ्तार करना है तो गिरफ्तारी की जाएगी। तो अब जब ये 15 दिन से ये पूरी कार्रवाई चल रही थी, हमने आपको बताया था Capital TV में हमने कई सारे प्रोग्राम्स हमने बताए थे कि किस तरीके से पॉलिटिशियंस एक साइड और पुलिस वाले एक साइड हो गए थे और उसी के बाद ये सारी जो तहकीकात चल रही थी, जो जानकारी मिल रही थी CBI को, उसके बाद आज ये कार्रवाई की गई। CBI की तरफ से क्या बयान दिया गया है? CBI की तरफ से कहा गया है कि during the inquiry The CBI got enough prima facie material to start a formal probe by registering a regular case against Deshmukh and other unidentified person under the provision of the Prevention of Corruption Act. अब इसमें गौर करने वाली बात क्या है कि ये जो CBI के अधिकारी बता रहे हैं कि इसमें हमें इनफ मटेरियल एविडेंसेस मिल गए हैं जिसके आधार पे हमने FIR दर्ज की है। और इसमें सबसे रिमार्केबल बात यह है कि फिलहाल FIR तो सिर्फ anil Deshmukh के खिलाफ किया गया है और साथ ही कुछ अनआइडेंटिफाइड लोगों के खिलाफ भी ये FIR है जिसका नाम अभी दर्ज नहीं किया गया है। मतलब ये, ये कैन ऑफ वॉर्म्स खुल रहे हैं, कई सारे लोगों के नाम इसमें आएंगे, कई सारे लोग इसमें नपने वाले हैं। किसके लिए ये पैसा उगाही किया जा रहा था, पैसा कहां जा रहा था, कौन दे रहा था, किधर से लाया जा रहा था, इसका पूरा मास्टरमाइंड, पूरा गेम क्या था, ये पूरी की पूरी तहकीकात CBI अब करेगी। अब कैसे करेगी, अब तक तो यह सवाल उठ रहा था, कई सारे लोग पूछ रहे थे कि भाई CBI को क्या, कहां से एविडेंस मिलेगा, जांच में कुछ पता नहीं चलेगा। ये बात शिवसेना और एनसीपी के लीडर्स, जो बड़बोले लीडर्स हैं, वो कह रहे थे। तो CBI के अधिकारियों ने उसका भी आज खुलासा किया है। क्या कहा कि after the preliminary inquiry against Deshmukh got complete, a report was submitted to CBI director. We have now registered an FIR in the said matter and are conducting searches. The decision to register an FIR was done following the evidences and documents provided by those who were questioned during the inquiry. ये CBI के अधिकारी की तरफ से ये बयान दिया गया है कि ये जो सर्च हम कर रहे हैं या FIR जो हमने दर्ज किया है वो उस एविडेंस के ऊपर है, उन सबूतों के आधार पे है जिससे हमने पूछताछ की थी। पूछताछ किससे हुई? पूछताछ हुई परमवीर सिंह से, पूछताछ हुई वाजे से, पूछताछ हुई एक दो और पुलिस ऑफिशियल से, पूछताछ हुई anil deshmukh के दो दो पीए से। मतलब ये कि anil deshmukh का सारा कच्चा चिट्ठा, सारे सबूत इन्हीं लोगों ने दिए जिनको बुला करके anil deshmukh अपने घर में बातचीत किया करता था, जिन पे फोन पे बातचीत होती थी। और बताया ये जा रहा है कि anil deshmukh के खिलाफ इतने सारे डॉक्यूमेंट्स, इतने सारे सबूत, इतने सारे डिजिटल फुटप्रिंट्स CBI के हाथ लग चुके हैं कि इनका बचना बड़ा मुश्किल है। और जैसे ही ये कार्रवाई शुरू हुई, और इसमें एक पॉलिटिकल एंगल जिसे समझना जरूरी है कि क्या अमित शाह से ये जो कुछ सप्ताह पहले ये जो मुलाकात हुई थी गुजरात के अंदर शरद पवार और प्रफुल्ल पटेल की, क्या उसमें इस बात की भी कोई चर्चा हुई थी कि anil deshmukh तो इनोसेंस है, CBI के ऊपर थोड़ा सा आप कहें कि वो थोड़ा ढील दे दे, क्या इस तरह की निगोशिएशंस हुए थे, क्या इस पे बातचीत हुई थी? ये एक बड़ी कहानी है जिसका भी खुलासा आगे चल करके होगा। लेकिन फिलहाल अब जब पूरी कार्रवाई हो गई है तो शिवसेना की तरफ से क्या कहा जा रहा है? अचानक से ये जो उखाड़ दिया एडिटर है सामना का संजय राउत, वो उसकी घिग्गी बन गई है। उन्होंने क्या कहा? वैसे तो हर बात पे वो कहते हैं, लेकिन आज उन्होंने कहा कि अभी जो कार्रवाई चल रही है उसके ऊपर कोई बात कहना, कोई टिप्पणी देना वो ठीक नहीं है। वो क्यों ठीक नहीं है? क्योंकि एक तो anil deshmukh रंगे हाथ पकड़े गए हैं, और ये सिर्फ रंगे हाथ पकड़े ही नहीं गए हैं, ये अपने आप में बताता है कि uddhav thackeray सरकार के अंदर ये जो मंत्री बैठे हुए हैं वो किस तरह का उगाही का एक धंधा चला रहे थे, एक रैकेट चला रहे थे। और दूसरी वजह ये है कि संजय राउत कुछ बोल नहीं रहे हैं, क्योंकि पिछले ढाई घंटे से जब मैं इसकी रिकॉर्डिंग कर रहा हूं, दोपहर में ढाई घंटे से ज्यादा गृह मंत्री और मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के बीच बातचीत चल रही है कि अब क्या इसको किस तरह से टैकल किया जाए और फिर किस तरीके से परमवीर सिंह या वाजे को फंसाया जाए, किस तरीके से एक राजनीतिक मूव चला जाए जिससे ये जो किरकिरी हो रही है, ये जो बदनामी हो रही है और साथ ही साथ इनके जो सारे कच्चे चिट्ठे पूरे दुनिया के सामने आ रहे हैं उससे बचा जाए। लेकिन इससे दो कदम आगे नवाब मलिक, ये जो एनसीपी के लीडर हैं, उन्होंने कहा कि भाई CBI जो काम कर रही है, क्या CBI ने अपनी रिपोर्ट हाईकोर्ट को जमा कर दी? ये कार्रवाई क्यों हो रही है? ये उल्टा CBI से ही सवाल कर रहे हैं। अब इनको कौन बताए कि जो हाईकोर्ट ने क्या आदेश दिया था? हाईकोर्ट ने यह आदेश दिया था कि आप एक प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन करें और अगर CBI को लगता है कि इसमें कुछ दम है तो वो FIR दर्ज करें और आगे की कार्रवाई करें। तो CBI तो कोर्ट के हिसाब से काम कर रही है, लेकिन ये इनको एक सपना आ रहा है कि हर चीज में आप करें चोरी, आप करें वसूली, आप मुंबई में सरकार के नाम पे गुंडागर्दी और रैकेट चलाएं और उसके बाद कार्रवाई हो, तो आप एजेंसी के ऊपर ही सवाल खड़े करते हैं। एक और बहुत ही बेतुकी बात उन्होंने कर दी कि अभी तक CBI ने नहीं बताया कि किस तरीके से, किसके आदेश पे ये sachin vaze, ये मुकेश अंबानी के घर के बाहर वो विस्फोटक रखे थे, ये अभी तक तो मालूम नहीं चला है। अरे भाई, मालूम कैसे नहीं चलेगा? और मालूम करने की आपने कोशिश की, सरकार आपकी है, पुलिस आपकी है, वहां पे जांच एजेंसी एटीएस को किस लिए आपने पाल रखा है वहां पे प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस तरह के सवाल उठाने के लिए या सवालों के जवाब ढूंढने के लिए? sachin vaze को बचाने के लिए नवाब मलिक, uddhav thackeray नौ नौ बार असेंबली के अंदर अपने कार्रवाई को स्थगित किया। जब विपक्ष सवाल कर रहा था कि sachin vaze को सैक करो, तब आप इसी sachin vaze को बचाने में जुटे हुए थे और आज सवाल करें कि किसके कहने पे उसने रखा। वो कहने वाला, वो रखवाने वाला, उगाही करवाने वाला, वसूली करवाने वाला, ये सब के सब ये आप ही के थाली के चट्टे बट्टे हैं। ये इसी अघाड़ी सरकार के लोग होंगे, इसके अलावा बाहर से तो नहीं होगा। कोई पुलिस कमिश्नर अगर कोई गड़बड़ करता है या कोई पुलिस इंस्पेक्टर जो आपके गृह मंत्री, आपके लीडर के साथ गलबैये करता है, फोन पे सीक्रेट बातचीत करता है, घर आना जाना, रात के अंधेरे में मीटिंग करता है, वो किसी दूसरे के कहने पे इस तरह की हरकतें करेगा? ये कैसी बचकानी बात वहां पे हो रही है। दरअसल इस सारे मसले को डिफ्लेक्ट करने की कोशिश की जा रही है। कोरोना के नाम पे अब कोई नया हाय तौबा मचाया जाएगा। जिस तरह से केजरीवाल दिल्ली के अंदर नौटंकी कर रहे हैं, वही नौटंकी अब Maharashtra में देखने को मिलेगी। वो इसलिए क्योंकि ये अघाड़ी सरकार, ये तीन अलग-अलग साइज के पहिए की सरकार अब पूरी तरीके से एक्सपोज हो गई है।
anil Deshmukh के गिरफ्तार होते ही मसला इन लोगों के हाथ से बाहर चला जाएगा, क्योंकि anil Deshmukh तो एक प्यादा है। anil Deshmukh अपने मन से इस तरह के आदेश, इस तरह की उगाही का रैकेट नहीं चला सकता है। उसकी स्ट्रेचर, वो उतना बड़ा लीडर नहीं है। और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो बात कही जा रही है उसमें कुछ दम नजर आ रहा है, क्योंकि उद्धव ठाकरे सरकार को इस केस के जरिए ये जो CBI ने कुछ अनआइडेंटिफाइड लोगों के खिलाफ भी FIR किया है, उस पे बीजेपी की तरफ से ये कहा जा रहा है कि उद्धव ठाकरे सरकार को 2000 करोड़ की वसूली का हिसाब किताब देना होगा और कई सारे मंत्रियों को जेल जाना होगा, और इनको जेल जाना भी चाहिए। जिस हिसाब से Maharashtra में इस अघाड़ी सरकार ने जिस तरीके से पालघर में साधुओं के लिंचिंग के बाद जो कर्तव्य इन्होंने दिखाया, जिस तरह का पाप वहां पे हुआ, जिस तरीके से सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद राजनीति हुई, सच को झूठ, झूठ को सच बनाने की कोशिश की गई, जिस तरीके से अर्नब गोस्वामी के साथ कार्रवाई की गई, जिस तरीके से हंसा और बार्क के अधिकारियों को बेवजह उनके ऊपर जुल्म ढाया गया, जिस तरीके से कंगना रनौत के घर के ऊपर बुलडोजर चलाया गया, ये समय का पहिया अब घूम चुका है। उद्धव ठाकरे ने तो कुछ लोगों की कुछ समय को बर्बाद किया, टेम्पररी तरीके से कुछ लोगों की इज्जत के साथ मखौल उड़ाया, लेकिन ये केस अब उस रास्ते पे जा रहा है जहां जिंदगी भर इन लोगों को जलील होना पड़ेगा। आप देखते रहिए Capital TV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।